Hello friends, welcome to my YouTube channel. My name is Akhilesh Kumar from Mmagister tutorial YouTube channel. आज हम लोग Photoshop में इसमें टोटल क्लास हो चुका है। आज हम लोग क्या करेंगे, passport size photo बनाना सीखेंगे। कैसे हम लोग passport size photo बनाएंगे, तो चलते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप MS Office का भी क्लास करना चाहते हैं, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, तो इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। उस प्लेलिस्ट पे जाके आप वहां से टोटल वीडियो देख सकते हैं। तो चलते हैं, passport size photo बनाकर आज देखते हैं। इससे पहले क्या हम लोग इंसर्ट फोटो करेंगे, कोई भी फोटो हो, या तो यहाँ पर डबल क्लिक कीजिएगा, जिस ड्राइव में रहेगा वहाँ से फ़ोटो लीजिएगा, ओपन कीजिएगा, वो फ़ोटो चलाएगा। या फिर अगर डेस्कटॉप पर है तो डेस्कटॉप पर रहने के बाद क्या है, वहाँ से ड्रैग करना है, ड्रैग करके फ़ोटोशॉप यहाँ छोड़िएगा तो वो फ़ोटोशॉप में आ जाएगा फ़ोटो। या फाइल में जाके ओपन करके फ़ोटो यहाँ पे ला सकते हैं। जहाँ पे आपका फ़ोटो रखा वहाँ से क्या करेंगे, इंसर्ट कर लेंगे फ़ोटो को। उसके बाद क्या है, इसका पहले साइज़ देंगे। इस पर क्रॉप पे क्लिक कीजिएगा तो हाईलाइट हो जाएगा। इसमें क्या है, 3.5 cm centimetre. उसके बाद हाइट कितना है, 4.5 सेंटीमीटर। रेजुलेशन आप 300 दे सकते हैं। ओके, उसके बाद क्या है, इसको मैक्सिमाइज थोड़ा कर लेंगे, बड़ा हो गया फोटो। उसके बाद इसको क्रॉप करेंगे। ओके, क्रॉप पे क्लिक करना है। उसके बाद फोटो को क्रॉप कर लेंगे। ओके, जितना फोटो चाहिए उतना क्रॉप कर लेंगे। ओके, फिर क्या है, कीबोर्ड से आप लेफ्ट राइट कर सकते हैं। ओके, उसके बाद क्या है, यहाँ से इंटर मारेंगे। ओके, इंटर मारेंगे तो क्रॉप हो जाएगा। उसके बाद क्या है, इसको कंट्रोल और स्पेस देकर फोटो को बड़ा छोटा कर सकते हैं, कंट्रोल स्पेस देकर, या अल्ट स्पेस से भी। देखिए यहाँ पे छोटा बड़ा फोटो हो रहा है। ओके, क्या अल्ट कंट्रोल प्रेस करके माउस को ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे छोटा बड़ा फोटो होगा। इसको थोड़ा जूम आउट कर लेंगे। ओके, उसके बाद क्या है, इसको अब थोड़ा लाइटिंग देंगे। अगर लाइट देना है फोटो पे तो लाइट दे सकते हैं। इसका शॉर्टकट की है Ctrl+M। Ctrl+M देने के बाद क्या है, इसमें लाइट अगर कम है तो ऊपर की ओर इस तरह करेंगे। देख लाइट देना है तो, अगर ज़्यादा लाइट है तो कम करना है तो नीचे की ओर करेंगे। ओके, तो लाइट दे देंगे इस तरह, जो भी लाइट देना है हल्का हल्का ऐसे करके, उसके बाद ओके कर देंगे। लाइट देने के बाद क्या है, इसमें फिर और देते हैं, इमेज मेनू में चलते हैं, एडजस्टमेंट लेते हैं। एडजस्टमेंट में क्या है, यहाँ पे देखिए सेलेक्टिव कलर है, है ना। सेलेक्टिव कलर आएगा तो आप यहाँ से थोड़ा सा इसको, यहाँ से थोड़ा सा इसको लाइटिंग देंगे। ओके, इस पर क्लिक कीजिएगा तो फिर आ जाएगा। थोड़ा सा इस पर लाइट देंगे। उसके बाद यहाँ से फिर थोड़ा ब्लैक कलर लेकर के थोड़ा सा इसको राइट में ऐसे कर देंगे। ओके, ये टोटल क्लिक करके आप यहाँ से दे सकते हैं। उसके बाद ओके कर देंगे। यहाँ पे प्रीव्यू भी है, प्रीव्यू देखना है तो प्रीव्यू देख सकते हैं। देखिए पहले इस तरह था प्रीव्यू में, अभी इस तरह आ गया। ओके कर देंगे। तो यहाँ पे क्या लाइटिंग हो गया। अब क्या है, थोड़ा पिक्चर को साफ करना है ब्रश के द्वारा, तो उससे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे पिक्चर को और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ कंट्रोल अल्ट से। ओके, ताकि क्लियर साफ पता लगे क्लीन करने में। उसके बाद चलेंगे टूल में। यहाँ पे आई ड्रॉपर टूल है, है ना। आई ड्रॉपर टूल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कैसा कैसा कलर करना चाहते हैं, तो जहाँ पे गोरा रहेगा कलर वहाँ पे क्लिक कर देंगे। देखिए वैसा ही कलर क्या है इधर में फ्रंट में शो कर रहा है, वैसा ही कलर यहाँ पे होगा। क्या करेंगे, यहाँ पे आई ड्रॉपर लेंगे। आई ड्रॉपर के बाद क्या है, जैसा कलर चाहिए हमको उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद ब्रश टूल लेंगे। यहाँ पे ब्रश टूल है, देखिए इसका शॉर्टकट बी है। ब्रश टूल लेंगे, जब ही ब्रश टूल पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे उसका टूल्स हाईलाइट होगा। इसमें क्या है, ब्रश साइज थोड़ा बढ़ा लेंगे। सपोज that 100 ले लिया। ओके, उसके बाद क्या है, यहाँ पे देखिएगा ओपेसिटी है, है ना। ओपेसिटी में क्या करेंगे, इसमें 10% 11% जो देना है इसमें 10% दे दिए। उसके बाद क्या है, यहाँ पे फ्लो 100% रहेगा, ये देख लेंगे हम लोग। उसके बाद ये जो ब्रश है इसका साइज बहुत बड़ा है, तो क्या करेंगे, इसको ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट ओपन से छोटा बड़ा करेंगे। ओपेसिटी यहाँ पे 10% दे देता हूँ। उसके बाद ब्रैकेट देखिए, ब्रैकेट से क्या है, ब्रैकेट से छोटा, क्लोज ब्रैकेट से बड़ा, इससे क्या है छोटा बड़ा जो भी करना है कर लेंगे आवश्यकता अनुसार। देखिए इस तरह हो गया। उसके बाद क्या है, यहाँ पे देखिए इस तरह जो क्लिक किए हैं पहले कलर जिस तरह उसी तरह यहाँ पे सेम हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्लिक करते रहेंगे, क्लिक करते रहेंगे, जहाँ पे क्लिक करना है थोड़ा साफ करना है फोटो ब्रश से, तो यहाँ से ऐसे ऐसे क्लिक कर करके साफ कर सकते हैं आप। ओके, यहाँ पे देखिए साफ हो रहा है, है ना। आप इस तरह थोड़ा थोड़ा ऐसे करके साफ कर लेंगे। अगर ब्रश बड़ा है तो फिर ब्रैकेट से इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे ताकि उसके बाल पे इफेक्ट ना पड़े। इस तरह साफ कर लेंगे। ये सब साफ होने के बाद क्या करेंगे, इसका टोटल क्लियर हो गया। उसके बाद क्या है, फिर इसको थोड़ा कलर बैलेंसिंग कर देता हूँ। देखिए पिक्चर बहुत अच्छा साफ हो गया। उसके बाद कलर थोड़ा बैलेंस कर देंगे, तो इसके लिए शॉर्टकट है Ctrl+B। Colour balancing का ऑप्शन आएगा। इसमें क्या लेवल यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर कलर लेवल भी यहाँ से बढ़ा सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, माउस को स्क्रॉल करेंगे, देखिए प्लस में 1 2 3 4 5 आ रहा है। इस तरह दे देंगे कुछ, इसको भी बढ़ा देंगे थोड़ा। बढ़ाने के बाद क्या है, सीधा स्क्रॉल करके बढ़ा दिए, ओके कर लेंगे। तो इसमें क्या है, लेबलिंग हो गया, इसमें कलर बैलेंसिंग हो गया। उसका बाद ओके किए। नेक्स्ट क्या है, थोड़ा इसको लेवल भी कर देता हूँ फोटो को। Ctrl+L, Ctrl+L करेंगे, लेवल आ जाएगा। ओके, लेवल आने के बाद क्या है, इसमें भी हम लोग थोड़ा थोड़ा और बढ़ा लेंगे इसको, है ना। इसमें भी थोड़ा बढ़ाएंगे, स्क्रॉल करके बढ़ा घटा सकते हैं जो भी करना है। उसके बाद ओके कर देंगे। तो लेबलिंग हो गया, कलर बैलेंस मिला दिए, लेबलिंग लेवल मिला दिए। उसके बाद क्या है, ब्रश को टूल यहाँ से लेंगे, इसमें है ब्रश टूल, ब्रश टूल यहाँ पे ओके। ब्रश टूल नहीं, यहाँ से बर्न टूल लेना है। ओके, बर्न टूल लेकर के क्या है, देखिए यहाँ पे क्लिक किए इस पे, ये देखिए टूल बॉक्स में क्या है, इस पे बर्न टूल पे क्लिक करेंगे। यहाँ से क्या लेंगे, देखिए बर्न टूल, बर्न टूल पे क्लिक करेंगे। बर्न टूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्रश का साइज भी यहाँ से बढ़ाना है, यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ओके, बर्न टूल का ये साइज ले लिए हम। बर्न टूल क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे उसका ऑप्शन खुलेगा, यहाँ से आप उसका साइज ले सकते हैं। साइज लेने के बाद क्या है, ब्रश का थोड़ा सा साइज ब्रैकेट से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से ब्रैकेट लेंगे, देखिए ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट जितना चाहिए उतना कीबोर्ड से ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट ओपन से बढ़ा घटा सकते हैं। उसके बाद क्या है, अगर चाहते हैं बाल को जहाँ वाइट है वहाँ ब्लैक करना है तो आप क्लिक करके आप कर सकते हैं। थोड़ा ब्रैकेट से छोटा कर देता हूँ ताकि इफेक्ट अलग ना पड़े। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे इसको, देखिए यहाँ पे वाइट था, देखिए बाल क्या है ब्लैक हो रहा है। इस तरह क्लिक करेंगे हम लोग, देख रहे हैं बाल क्या है काला हो रहा है, यहाँ पे भी वाइट है। देखिए इस तरह क्लिक करेंगे तो ये काला होते जा रहा है बाल। क्लिक करते जाएंगे, लेफ्ट बटन क्लिक करेंगे, देख रहे हैं क्लिक हो रहा है, यहाँ से देख रहे हैं ये भूरा था, अभी क्या है सब ब्लैक हो गया। तो इस तरह आप बालों को कलर कर सकते हैं।
बालों को कलर कर सकते हैं। यहाँ से बर्न टूल लेंगे, बर्न टूल लेने के बाद यहाँ पे साइज सेट कर देंगे। साइज सेट करने के बाद ब्रैकेट से इसमें छोटा बड़ा जो भी करना है इसे करके, और बालों पे जहाँ पे भूरा रंग है या वाइट कलर है तो वहाँ पे आप क्लिक करके ब्लैक कर सकते हैं। आईब्रो भी करना है तो थोड़ा सा और छोटा कर ले इसको, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, देखिए क्लिक करते जाइएगा, आईब्रो भी क्या है काला हो जाएगा। तो आप एक अच्छा फ़ोटो बना सकते हैं इस तरह क्लिक करके। ओके, आँख अगर भूरा है काला करना है तो उस पर क्लिक कर देंगे तो भी ब्लैक हो जाएगा। इस तरह क्या है कलर किए, हेयर कलर कर दिए, आईब्रो कर दिए। अब चाहते हैं इसका बैकग्राउंड चेंज करना तो भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हम लोग क्या लेंगे, पेन टूल पे क्लिक करते हैं, पेन टूल पे क्लिक करते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे अगर फर्स्ट पे रहेगा सेलेक्ट तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सेकंड वाले पे यहाँ पे है, देखिए सेकंड पाथ टूल्स है, इस पे क्लिक कर देंगे। ओके, यहाँ पे सेकंड वाले पे क्लिक करेंगे, ब्रश पे क्लिक करेंगे तभी वो हाईलाइट होगा। ओके, यहाँ पे पेन टूल पे करने के बाद क्या है, ये हाईलाइट हो जाएगा, सेकंड वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद क्या है, यहाँ से हम लोग इस तरह क्लिक करेंगे फोटो के ऊपर, साइड साइड से इसको क्लिक कर देंगे, फोटो के साइड साइड से क्लिक करते चलेंगे। उसके बाद क्या है, इसको मिलाना होगा जहाँ से स्टार्टिंग किए थे वहाँ, यहाँ लाके देखिए यहाँ मिल गया। उसके बाद कंट्रोल इंटर कर देंगे, कंट्रोल इंटर मारेंगे, देखिए फोटो का सिलेक्शन हो गया। उसके बाद क्या है, कलर चूज करेंगे, बैकग्राउंड यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो कलर चाहिए यहाँ पे कलर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद क्या है, यहाँ पे डिलीट बटन दबा देंगे। देखिए डिलीट बटन दबाते क्या है, ये बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। अब क्या है, यहाँ पे फोटो बनकर रेडी हो गया है।
फोटो इधर बनकर रेडी हो गया है। अब क्या करेंगे, यहाँ से पेज लेंगे, फाइल में जाएंगे, न्यू पेज लेंगे। न्यू पेज करने के बाद यहाँ पे A4 size ले लेंगे, mm में रहेगा टोटल। उसके बाद ओके कर देंगे, ये आ गया। उसके बाद क्या है, मूव टूल से फोटो पे क्लिक करके इस सिलेक्शन हो चुका है, कंट्रोल डी दे देंगे, सिलेक्शन हट जाएगा। उसका मूव टूल से लेकर इस पे ले आएंगे, देख रहे हैं मूव टूल से क्या है, इस पे ले आएंगे। उसके बाद इसको मैक्सिमाइज करके और फोटो पे हम लोग क्या है, बॉर्डर लगाएंगे। ओके, फोटो क्या लगाएंगे, बॉर्डर लगाएंगे। इसके लिए क्या है, एडिट मेनू में चलेंगे, स्ट्रोक करेंगे। स्ट्रोक करने के बाद इसमें कलर लेंगे, स्ट्रोक में। उसके बाद यहाँ पे कुछ कलर चेंज करना है, कर सकते हैं। यहाँ पे सेंटर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप इसमें विड्थ में 3 पिक्सल भी दे सकते हैं। उसके बाद कलर में लेकर के कैसा बॉर्डर चाहिए, रेड चाहिए, ब्लैक, तो ब्लैक ही रहेगा बॉर्डर। ब्लैक पे क्लिक करके ओके कर देंगे। विड्थ में 3 पिक्सल रखेंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। देखिए इसके चारों ओर बॉर्डर लग गया है, फोटो के चारों ओर क्या है, ब्लैक कलर का बॉर्डर आ गया है। ओके, अब क्या इसको कंट्रोल अल्ट से छोटा भी कर सकते हैं, देखिए इस तरह। अब क्या है, इसको मूव टूल से यहाँ पे रख देंगे। मूव टूल से रखने के बाद क्या है, इसको यहाँ पे रखेंगे। उसके बाद कंट्रोल प्लस अल्ट करेंगे और इसको ड्रैग करेंगे इधर। ओके, देख रहे हैं, ड्रैग कर रहे हैं, जितना चाहिए, जितना साइज रहेगा उतना इसमें पिक्चर आ जाएगा। देख रहे हैं, एक और आएगा, यहाँ से 5 पीस ले लिए। ओके, इसको सेट भी करना है तो थोड़ा सा क्लिक करके कीबोर्ड का राइट बटन यहाँ से आप क्लिक करके आप इस तरह साइड कर सकते हैं फोटो को। जिस पे क्लिक कीजिएगा वो लेफ्ट राइट होगा। देख रहे हैं, ये हो गया। उसके बाद क्या करेंगे, जो भी है जितना अटे इस पेज में, देखिए इसमें क्या है, 5 पीस हैं। उसके बाद क्या करेंगे, सबको वन बाय वन सेलेक्ट कर लेंगे, शिफ्ट प्रेस करेंगे, कीबोर्ड का शिफ्ट, सबको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद क्या है, कंट्रोल प्लस ई दे देंगे, control plus E, okay. Control E दे देने के बाद क्या है, उसके बाद कंट्रोल और अल्ट प्रेस करके आप इसको देखिए सिलेक्शन, एक मिनट, सिलेक्शन पहले करना है इसको, शिफ्ट प्रेस करके क्लिक करते जाए, सिलेक्शन हो गया। सेलेक्ट होने के बाद कंट्रोल प्लस ई कर देंगे। कंट्रोल ई करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ से देखिएगा, कंट्रोल ई होने के बाद कंट्रोल अल्ट से आप, कंट्रोल प्लस अल्ट से आप इसको नीचे ला सकते हैं। देखिए कंट्रोल प्लस अल्ट से इसको नीचे लाएंगे इस तरह, कंट्रोल अल्ट इस तरह पिक्चर को सेट कर लेंगे। इसको देखिए यहाँ से, अब इसका स्पेस देखिए ब्लैक है ना, ये बैकग्राउंड पूरा जो बॉर्डर है ये है यहाँ पे। कंट्रोल अल्ट यहाँ से सबको फिगर को सेट कर लेंगे, एक लाइन में कर लेंगे, ओके। उसके बाद आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। कंट्रोल पी देंगे, उसके बाद प्रिंटर लगा हुआ है, प्रिंटर सेलेक्ट करते ही आपका यहाँ से प्रिंट हो जाएगा ये फोटो। देखिए हम लोग पिक्चर बनाना, हम लोग पासपोर्ट साइज बनाना सीखें। फिर हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thanks for watching this video. इसको प्रैक्टिस करें।